हेलो दोस्तों नमस्कार दोस्तों सिच्छा मित्रों के लिए ख़बर आई है जो भी कल कैबिनेट की बैठक होई उसके बार जो ख़बर आई है आई आपको वो ख़बर बताते हैं उससे पहले दोस्तों आप लोगों से रिकर्ष्ट है अगर आप हमारे यूटूब चैनल पर करना हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए बेल का आइकन दबा दीजिए ताक कि आप लोगों को हर लेटेस्ट अब्डेट सबसे पहले मिले दोस्तों तो आईए देख लेते हैं संगठन की तरफ से क्या ख़बर आई कैबिनेट की बैठक के बाद यह देखिए दोस्तो सिच्छा मित्रों का ऐलान समस्याओं के समाधान के विना नहीं देंगे वोट उत्तर प्रदेश दुरस्त बीटी सी सिच्छक संग ने ऐलान किया है कि यदि प्रदेश सरकार ने लोग सबा चुनाओं से पहले सिच्छा मित्रों की समस्या का समाधान नहीं किया तो वे भाजपा को वोट नहीं देंगे दोस्तों ये बाते साफ कर दी गई हैं अब संगठनों की तरफ से और वो एलान भी कर देंगे खुले मंच से संग के प्रदेश अध्यच अनिली आदम ने उपमुख मंतरी डॉक्टर दिने सर्मा की अध्यचता में गठित उच्चिस्तरिय समिती की सिफारिसों को लागू करने की मांग की है उन्होंने कहा है कि भाजपा ने विधान सबाचुनाओ के संकल पत्र में सिफ्चा मित्रों की समस्य का समधान करने का वादा किया था लेकिन दो बर्स बीतने के बाद भी उनकी मांगों को पूरा नहीं किया गया उन्होंने कहा कि 1.70 लाख सिच्छा मित्रों के साथ उनके परिवार के लाखों मत दाता है समाईजन रद दोने के बाद सिच्छा मित्र आर्थिक तंगी के दोर से गुजर रहे हैं सवाल के सरकार केवल आस्वासन दे रही है और कुछ नहीं कर रही है सिच्छा मित्रों के साथ तो देख सकते हैं दोस्तों जो अध्यच्छ है अनिल आदम उनकी तरफ से साफ आरोप लगाया गया है कि सरकार ने अभी तक संकल्पत्र का बादा पूरा नहीं किया लेकिन अब सिच्छा मित्रों ने अब संकल्प कर लिया है और संग्टनों ने भी अब संकल्प कर लिया है कि बीजेपी को हराना है और बीजेपी को वोट नहीं देना संग्टनों का साफ कहना है कि बीजेपी चाहे अपना संकल्पत्र का बादा पूरा करे या ना करे वो उसकी कतनी और करनी में अंतर लेकिन सिच्छा मित्रों ने जो संकल्प लिया है उसे वो जरूर पूरा करेंगे और भाजपा को वोट नहीं देंगे ये संगटनों का साफ कहना है अगर सिच्छा मित्रों की समस्या का समधार नहीं हुआ तो सिच्छा मित्र अपना संकल्प जरूर पूरा करे तो यह ख़बार आई और आपको बता दें cabinet की बैठक cabinet की बैठक में दोस्तों सिच्छा मित्रों के लिए अभी तक तो कोई प्रस्ताब नहीं पास हुआ है लेकिन बीएट के लिए जो भी संसोधन हुआ है बेसिक सिच्छा नियामा वाली में कि बीएट की प्राइमरी में एं किन सिच्छा मित्रों को इस सिच्छा मित्रों के लिए जरूर स्थाइ समाधान निकले लेकिन जो आजय प्रताप नेवादा किया था सिच्छा मित्रों के लिए और मुह मंतरी से कल मुलाकात भी कि थी जल से जल और बीस्तिय के 10 को समधा नहीं हुआ है उसमें का साफ खायना था आज अगर आता है प्रस्ता वर आँट चार तरीख के बाद मंधिcing मंदल विस्तार होना इसके क्याविनेट के बैठक तो डेट अगे बढ़ती जा रही है जैसे जैसे चुनाओं की तारीक शिच्छा मित्रों के लिए एक नई तारीक मिल रही है चुनाओं आते आते तो देख सकते हैं यह खबर आई और आपको बता दें जितने भी संग्टनों ने दावा किया था कि सिच्छा मित्रों के लिए कैबिनेट वैठक में प्रस्ताव आने जा रहा है तो देख सकते हैं इस सरकार को समझना किसी के भी बसकी बात नहीं रही है अब क्योंकि जो बाते कही जाती रही है सभी की तरफ से जो भी मंत्री हैं उनकी तरफ से बार बार का जा रहा है कि सिच्छा मित्रों के समझा का समधान एक से दो दिन में हो जाएगा जैसा कि बेसिक सिच्छा मंत्री ने भी कहा ओप मुख मंत्री ने भी बहुत बार कहा सिच्छा मित्रों के संग्टनों से कि आपकी समझा का समध पास नहीं हुआ है कैबिनेट में या कोई भी प्रस्ताव आया तक नहीं है जो सिर्फ मुख मंत्री जी के पास अभी भी पड़ा है पेंडिंग में तो देख सकते यह खबर आई सिच्छा मित्रों के लिए और इस सरकार को सिच्छा मित्रों के संगठन का भी समझना बस की बा और जो उनके लाखो एक लाख सतर हजार तो सिर्फ सिच्छा मित्र है और उनके परिवारों में भी कितने लाखो संग्या होगी जाके यह अंदाजा भी बीजेपी नहीं लगा सकती है यह संगठन का कहना है और देख सकते हैं संगठन का साफ कहना है सिच्छा मित्र अपना स समस्या को लेकर ग्यापन सौपा है जिलाध्यच ये देख सकते हैं मुरारेनात कुसवाहने ओम प्रकास राजबर जी को जो कैबिनेट मंत्री है योगी सरकार में उनको सिछा मित्रों की समस्या को लेकर ग्यापन सौपा है और वह बहुत बार आप लोग जानते हैं कि कैबिने तब भी तो देख सकते हैं सिच्छा मित्रों की समस्याओं को लेकर उन्होंने मांग पत्र अपना सौपा और जो कैबिनेट मंतरी ओंप्रकास राजवर हैं वो पहले ही कहे चुके हैं मीडिया के माध्यम से की जो बेसिक सिच्छा विभाग और पुलिस विभाग इनकी जो योगी सरकार अंदेखी कर रही है वो बहुत चुनों में भारी पड़ेगी और ये सरकार बदलने के लिए काफी हैं वोट जो बेसिक सिच्छा विभाग आप लोग समझी गए हैं सिच्छा मित्रों से इतनी जाज़ा संक्या है सिच्छा मित्रों की ही कि सरकार बनाने की दम रखते हैं और गिराने की भी तो यह खबर है देख सकते हैं आपको फोटो भी दिखा देते हैं देख लीजे सुपते सिच्छा मित्रों के संग ठन के जिलाधिकारी जिलाध्यच जो भी जिलाध्यच हैं वो संग सोरी जिलाध्यच सौपते राजवर्जी को मांग पत्र अपना और उनसे कहा कि समस्या के समधान कराईए आप मंत्री है कैबिनेट में योगी सरकार में और योगी यह कि наверand 나 direct send Critzer mentally sun Awesome Working από 회 이후u यह छूबराई यह मंत्र सौंपते हुए इसमें सभी मांगें सिच्छा मित्रों को इस्थाई किया जाए जो ओन्होंने वादा किया था इस्थाई करेंगे वह बादा पूरा किया जए एक संकल प openness पूरा करेंगे तो यह खबर आई उन प्रकास राजबर जी को लेकर अगली खबर देखते हैं सिच्छा मित्रों से संबंदी दोस्तों यह देखिए दोस्तों जो संग्ठा ने उनकी तरफ से कही गई यह बात और बाकी संग्ठनों पर आरोप भी लगाये गया है उत्तर प्रदेश के सम्मानी बीजेपी एजेंटों के बैकावे में आकर सम्मान वापसी की ख्वाव देखने लगते हैं परिणाम सून निकलता है यह दर्मेंड यह देख सकते हैं धर्मेंडर पांडे की जी की तरफ से खबर आई है यह इसमें कहा गया है कि जो बीजेपी के एजेंट उन्होंने साफ फार उप लगाया है कि सिर्फ बीजेपी के एजेंट हैं और कुछ नहीं और बार बार डेट ही देते हैं लेकिन परिणाम सिर्फ सून निकलता है यह तो अभी तक साबित होता आया है और लगभग पिछले दो साल से साबित हो रहा है तो देख सकते हैं इसमें और भी आगे किया है सभी सिच्छा मित्रों से कि धर्मेंद्र पांडे जी द्वारा देख सकते हैं पांच तीन दोहजार उन्निस दिन सोंबार मां सिवरात्री के पावन पर्व पर उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंतरी डॉक्टर दिनेश सर्मा जी के लखनव इस्थित आवास पर भ कारवाई होती दिखाई नहीं दे रही है लेकिन यह जो अगली भूखरताल होने जा रही है यह उप मुख्यमंतरी डॉक्टर दिनेश सर्मा जी के आवास पर होने जा रही है जो पांच तीन दोहजार उन्निस दिन सोंबार और मांस सिवरात्री देख सकते सोंबार को यानि कर्म इил क movie मित्री दोक्टर दिनेश सर्मा जी के लखनाव उस टीत आवास पर कार्यक्रम रखा गया है जिसमें मान मान सम्मान के लिए पहुंच कर अपनी आवाज भूलंद करें यह संघंठन क की तरब से बाते कह गई कि जो भी सिच्छा मित्र हैं पहुँचे और सभी संगठन यही बाते कहते रहें कि हमारे धरने में पहुँची हैं लेकिन सिच्छा मित्र जब जाते हैं तो वहां कोई परिणाम निकल के नहीं आता है तो देखां आपने चार तारिक को ओप मुख्मंत्री डॉक्टर दिनेश सर्मा जी के आवास पर भूखरताल होगी उस दिन सुंबार को महासिवरात्री के पावन पर ये भूखरताल सिच्छा मित्र करेंगे और अपनी समस्या का इस्थाई समादान करने की मांग करेंगे जो जल से जल सरकार करें परना आस्वासन से पेट नहीं भरता है ये सिच्छा मित्रों के संगठन का साफ कहना है तो देख सकते हैं ये सभी संगेटन अपने इस तर से प्रयास करते हुए लेकिन अभी तक किसी काफी प्रयास रंग नहीं लाया है जो की साफ दिखाई पढ़ रहा है तो देखा आपने ये खबरे आई ओम प्रकास राजबर जी जो कैबिन मंत्री हैं उनको मांग पत्र सिच्छा मित्रों के संगठन ने सौपा और जो प्रदेश अद्यच्छ अनिल्याद अब उनकी तरफ से संकल्प लिया गया है कि बीजेपी अपना संकल्प पत्र का वादा पूरा करे या ना करे सिच्छा मित्र आप जरूर पूरा करेंगे अपना संकल्प जो उन्होंने ले लिया है बीजेपी को हराने का ये खबरे आई जो हमने आप लोगों को साथ सेर कियें दोस्तों निउज अच्छी लेगी हो लाइक करिए सेर करिए अपने सभी दोस्तों क के साथ और सब्सक्राइब कर लिजी हमारा यूटूब चैनल लेटेस्ट अपडेट के लिए धन्यवाद